Hey all right and welcome to all. Now देखिए आज का ये टॉपिक रहने वाला है Debendranath Tagore जी के बारे में। 1817 से 1905 तक उन्होंने uh, जो भी मूवमेंट uh, चलाई, जो भी ऑर्गेनाइजेशन चलाई, जो भी उनके काम थे एंड द रिलेटेड सिग्निफिकेंस और relevance of their work we will discuss in this video. ये टॉपिक रहेगा बहुत ज़्यादा क्रिस्प टू द पॉइंट। हम यहाँ पर ग्रेट पर्सनालिटीज़ पढ़ रहे हैं जिनके बारे में यूपीएससी हमेशा क्वेश्चन पूछते हुए आया है। सबसे पहले है Debendranath Tagore. 1817 से 1905 तक जो Debendranath Tagore है वो किससे एसोसिएटेड हैं? पहले है तत्वबोधिनी सभा या तत्वबोधिनी सभा जो कि अठारह सौ उनचालीस में बनाई गई, Debendranath Tagore उनसे रिलेटेड हैं। सेकंड जॉइंड ब्रह्मो समाज इन 1842। आप अगर कनेक्ट कर पा रहे हैं तो ब्रह्मो समाज से एसोसिएटेड कौन थे? rajaram mohan roy। पहले ये 1828 में बनी और उसके बाद Debendranath Tagore जी ने भी इसको 1800, ठीक है, 1842 में ज्वाइन किया, ठीक है, 1842। तो डायरेक्ट समझ में आ गया, ब्रह्मो समाज कभी भी पूछा जाएगा तो rajaram mohan roy भी इससे जुड़े हैं, सेकंड Debendranath Tagore भी इससे जुड़े हैं, राइट। थर्ड है आदि ब्रह्मो समाज 1866, ठीक है। तो Debendranath Tagore से तीन चीज़ें जुड़ी हैं, तत्वबोधिनी सभा फर्स्ट अठारह सौ उनचालीस वाली, सेकंड ब्रह्मो समाज 1842 वाली, थर्ड है आदि ब्रह्मो समाज 1866 वाला, ठीक है। तो ये हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया। नाउ देखिए अब बात करते हैं इनके काम की कि तत्वबोधिनी सभा, ब्रह्मो समाज तो ऑलरेडी हमने डिस्कस किया rajaram mohan roy के बारे में, बट हम डिस्कस करते हैं अबाउट द तत्वबोधिनी पत्रिका। जो तत्वबोधिनी सभा थी उसने तत्वबोधिनी पत्रिका भी निकाली ताकि लोगों को और ज़्यादा अवेयरनेस हो रिगार्डिंग किसके, devoted to the systematic study of India's past with a rational outlook and propagation Roy's idea. Rajaram Mohan Roy के जो आइडिया थे उनको फैलाना, वो हमने पिछली क्लास में डिस्कस कर लिया है। प्लस इंडिया का जो पास्ट रहा है, हिस्टोरियस ग्लोरियस पास्ट रहा है, उसके थ्रू तत्वबोधिनी पत्रिका के थ्रू उसको फैलाना। Second, Debendranath Tagore worked on the two fronts. Within Hinduism the Brahma Samaj was a reformist movement. Outside it resolutely oppose the Christian missionaries for their criticism of Hinduism and their attempts at conversion. जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी सबसे पहले तो आप सबको पता है कि जैसे पुर्तगीज़ आई, फ्रांस आई, ठीक है, ब्रिटिश आई, इन सबने क्या करा, क्रिश्चियन मिशनरीज फैलाई। नाउ जितने भी जो यूरोपियंस आए उन्होंने ये ट्राई किया कि क्रिश्चियन मिशनरीज जो आई उन्होंने कहा कि क्रिश्चियनिटी को फैलाना है, ठीक है, वो ठीक है, बट वो हिंदुइज्म को भी क्रिटिसाइज़ करने लगे, राइट। तो जनरली यही था, Tagore worked on two fronts, Hinduism के अंदर ब्रह्मो समाज चलाया, दूसरा क्रिश्चियन मिशनरीज को क्रिटिसाइज भी किया, क्योंकि उन्होंने क्या किया, क्रिश्चियन मिशनरीज ने खुद हिंदुइज्म जो धर्म है, रिलीजन है, उसको क्रिटिसाइज किया और बहुत सारे लोगों पर प्रेशर बनाया कि आप अगर हिंदू हैं तो क्रिश्चियन में कन्वर्ट हो जाएं। तो इस चीज़ को रोकने के लिए देवेंद्रनाथ टैगोर ने बहुत ज़्यादा अपना कंट्रीब्यूशन दिया। साथ ही साथ उनका सिग्निफिकेंस देख लेते हैं जो ये चीज़ें चलाई गई। First, the revitalised Samaj supported widow remarriage, विधवा की दोबारा शादी कराना, विमेंस एजुकेशन, महिलाओं की शिक्षा, एबोलिशन ऑफ पॉलीगैमी, यानी कि एक ही समाज जिसमें बहुत आ, एक अगर मेल है तो बहुत सारी फीमेल से शादी कर सकता है, इसका इसको रोकना। इम्प्रूवमेंट इन रायोट्स कंडीशन, जो किसान हैं, जो टीनेजर्स टिलेज हैं, जैसे किसी के लिए काम करते हैं खेतों में कुछ दिहाड़ी के लिए, राइट्स, उस उनकी कंडीशन को सुधारना, ठीक है, ये सब चीज़ें किसने की, देवेंद्रनाथ टैगोर जी ने। तो इन सब के बारे में देखिए, कोई भी अगर हम पर्सनालिटी पढ़ रहे हैं तो उन्होंने जितने भी काम किए हैं और जितने भी उनके बारे में यूपीएससी से क्वेश्चन पूछे गए हैं, अगर हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले जितने भी rajaram mohan roy, Debendranath Tagore, इन सब के बारे में पढ़ा देंगे, फिर उसके बाद यूपीएससी में इससे ही क्वेश्चन आएगा कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं। अभी हम at the end in class के बाद ग्रेट पर्सनालिटीज़ पे जो यूपीएससी क्वेश्चन पूछती है उसको भी करेंगे। आप क्या करना, कोई भी टॉपिक पढ़ते हो तो उस पर एमसीक्यू सॉल्व कर लिया करो, राइट। तो आज का टॉपिक में देवेंद्रनाथ टैगोर के बारे में ये सब चीज़ें थी, तत्वबोधिनी, ब्रह्मो समाज और आदि ब्रह्म समाज 1866, ठीक है, ये सब चीज़ें हमने कर ली हैं। तो एक वीडियो में हम एक ही पर्सनालिटी के बारे में पढ़ेंगे। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे about the Keshab Chandra Sen, right. आज की इस वीडियो में इतना ही करेंगे। Thank you, have a nice day.
Hey all right and welcome to all. देखिए UPSC prelims batch 2022 499 रुपीज़ में पूरा बैच आपको मिलेगा। NCERT reference book, extracted notes plus videos, सभी सब्जेक्ट तेरह मंथ का current affair month wise plus videos मिलेगी। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर आप गूगल पे फ़ोन पे कर सकते हैं, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, राइट। पेमेंट करने के बाद कुछ ऐसे व्हाट्सएप ग्रुप के बैच में आपको ऐड किया जाएगा जहां पर सभी पीडीएफ आपको लाइन वाइज मिल जाएगी, लिंक आपको सीक्वेंस वाइज मिल जाएंगे, ये अनलिस्टेड लिंक हैं। तो जब व्हाट्सएप ग्रुप में आपको ऐड किया जाएगा ये सब आपको एक साथ मिल जाएंगे, चाहे history है, जो भी prelims के लिए आप तैयारी कर रहे हैं। ये वीडियो लेक्चर सीरीज सिर्फ prelims के लिए ही होगी, जो कि होने वाला है 5 जून को।
आगे जितनी भी videos आप देख रहे हैं, जितनी भी pdf आप देख रहे हैं, वही सिमिलर pdf और videos आपको व्हाट्सएप ग्रुप में व्हाट्सएप के थ्रू दे दिए जाएगी। Thank you, have a nice day. But PR publication की मोबाइल एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वेबसाइट एडुप्सा से भी आप परचेज कर सकते हैं। Thank you, have a nice day.